हेलो एवरिवन वेल्कम तो अपनी रसोई आज हम बनाने जा रहे हैं बनाना शेक तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले हम एक जार लेंगे और उसमें हम एक केला लेके उसके छोटे-छोटे पीसेस करके डाल देंगे इसके बाद हम इसमें दो चमश शह डालेंगे और थोड़ा सा दूड डालके इसे मिक्सी में चला देंगे जिससे की एक हमारा पतला पेस्ट तयार हो जाए मिक्सी में चलाने के बाद इसमें जो बाकी बचा हुआ दूज है हम उसे मिक्स कर देंगे और हम फिर इसमें बादाम और अपरोट के टुकरे डाल देंगे इसके लावा आप जो चाहे वो ड्राइफूर्स यूज कर सकते हैं इसके बाद हम इसे दूबारा मिक्सी में चला देंगे अब इस बाना शेक को हम बरफ टाल करके गलास में सर्व कर सकते हैं गलास में हम किनारे चोकलर शीरफ लगा गए उसे हम डेकरेट कर सकते हैं और पिस तयार बनानाशेक में हम उपर ड्राइफूट्स डाल सकते हैं जो आपके पास हों अब उससे भी ड्रेकुरेत कर सकते हैं अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे जादस जादस शेयर करें